नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज Supreme court में graphite india लिमिटेड के ऊपर आज हियरिंग था। तो क्या हुआ आज हियरिंग में, क्या हुआ जजमेंट में, तो उसका अपडेट मैं आपको दे रहा हूं अभी। दोस्तों, आज Supreme court के जजमेंट जो हियरिंग हुआ उसमें जो भी डिस्कशन हुआ या जो भी कहिए जजमेंट हुआ, that is good for Whitefield Bengaluru residents, but share holder अभी पिक्चर अभी बाकी है। दोस्तों, शेयर होल्डर के लिए अभी जजमेंट आना बाकी है। आपको मैं यहाँ पिक्चर दिखा रहा हूँ graphite india जो बेंगलुरु ब्रांच है, बेंगलुरु का जो प्लांट है, वहाँ पे रूफ कई टूटे हुए हैं, रूफ उसका नहीं है जहाँ से कि ब्लैक डस्ट बाहर आती है, जहाँ से ब्लैक डस्ट बाहर आता है लोगों को बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, बहुत लोगों को पॉल्यूशन के कारण प्रॉब्लम हो रहा था। तो इसके ऊपर आज जजमेंट था। तो इसका पहले रिकैप मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैंने रिकैप बताया इस केस के बारे में, इस केस क्या था, और मैंने ये भी बताया था कि इसमें कौन कौन से पॉइंट है जो कि इस पर हमें हमारी नज़र होनी चाहिए। तो आज मैं ये रिकैप फिर से नहीं बता रहा हूँ, अगर आपको देखना है तो हमारे पिछले वीडियो में आप जाकर देख सकते हैं कि ये केस क्या था। तो चलिए मैं बताता हूँ कि आज हियरिंग में हुआ क्या। तो जैसा कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि Supreme court है जो कि graphite india पे बहुत बड़ा फाइन लगा सकती है या बहुत ही हार्ड डिसीजन ले सकती है, कुछ ऐसा ही हुआ। तो आज का की पॉइंट क्या क्या था आज का जजमेंट में, तो सबसे पहला पॉइंट ये था कि graphite india ने कोर्ट को बताया था कि वो अपने बेंगलुरु प्लांट को पूरे नवंबर एंड तक क्लोज कर दिया है ताकि वो रूफ का रिपेयर किया जा सके, रूफ का मरम्मत किया जा सके। लेकिन Supreme court ने कहा कि he is not asking about the closure of plant, he is not happy with this answer from the Graphite India. तो Supreme court चाहती है कि graphite india इसके लिए फ़ाइन पे करे जो इतने सालों से वो पॉल्यूशन कर रही है। और Supreme court ने कंपनी से ही पूछा है कि आप कितना कंपनसेशन दे सकते हैं according to pollute pay principle. अब ये पॉल्यूट पे प्रिंसिपल क्या है, इस पर मैं आगे डिस्कशन करूंगा। और इसके बाद उसने रिप्लाई मांगा graphite india से, जो कि मंडे 29 अक्टूबर को जो Supreme court का जो नेक्स्ट हियरिंग होगा उसमें graphite india को इसका रिप्लाई देना है कि वो कितना कंपनसेशन पे कर सकती है। Supreme court ने नया टर्म यूज किया है polluter pay principle. Polluter pay principle है क्या? इस प्रिंसिपल का मतलब यह है कि absolute liability of harm to the environment, environment में कितना, एनवायरनमेंट का कितना हार्म हुआ है, and compensate the victims of the pollution. अब वहाँ जो प्लांट के आसपास जो रेसिडेंट हैं उन्होंने जैसा कि पहले भी रिपोर्ट किया था कि पॉल्यूशन के कारण उन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत सारी, बहुत सारी बीमारियाँ हो रही है, अस्थमा हो रहा है।
तो उसके लिए कितना कंपनसेशन बनता है, कितना कंपनसेट कर सकते हैं वो, and cost of restoring environment degradation. मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ इसलिए मैं ज़्यादा तो नहीं बता सकता, लेकिन इतना ही बता सकता हूँ कि ऐसा मुझे लगता है कि कंपनी को हो सकता है कि जो फाइन पे करना हो दो पार्ट में हो सकता है। एक तो ये कि अपफ्रंट अमाउंट हो, कुछ अमाउंट हो कि इतना आपको पे करना है। सेकंड ये हो सकता है कि बैंक गारंटी देना होगा, क्योंकि ये इसमें कैलकुलेट करना होगा कि जो फाइन कैलकुलेट करना होगा कि अभी तक कितने साल से ये इन्वायरमेंट को पायलट कर रहे थे, उसके हिसाब से कैलकुलेशन करना होगा। तो इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है, तो इसके लिए आप वो बैंक गारंटी दे सकते हैं। प्लस जो इफ़ेक्टेड पीपल हैं, जो आसपास के लोग रहने वाले लोगों ने ऐसा क्लेम किया है कि पॉल्यूशन के कारण उन्हें अस्थमा हो रहा है, बहुत सा बीमारी हो रहा है, तो हो सकता है कि उन्हें एक डॉक्टर सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा कि कितना इस पॉल्यूशन से उन्हें प्रॉब्लम हुआ है, उसके हिसाब से कंपनसेशन कितना होना चाहिए ये कैलकुलेट किया जा सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि पूरे बेंगलोर सिटी में अस्थमा जैसा प्रॉब्लम, एलर्जी बहुत सारे लोगों को है, क्योंकि पूरे बेंगलोर में एयर पॉल्यूशन है। Supreme court ये कैसे डिसाइड करेगी कि ये graphite india का पॉल्यूशन से प्रॉब्लम हो रहा है या जो बेंगलोर का एयर पॉल्यूशन उससे हो रहा है। तो ये कैलकुलेट करना एक बहुत बड़ा डिफिकल्ट काम हो सकता है। तो अब ये देखना होगा कि जो मंडे को हेयरिंग है 29 को, इसमें देखना होगा कि Supreme court कैसे कैलकुलेट करती है, इस पर क्या फार्मूला लाती है, तो इस देखना होगा। अब नेक्स्ट क्या है कि अब जो आज का जजमेंट हुआ इस पर graphite india पे क्या क्या निगेटिव इम्पैक्ट आ सकता है। तो सबसे बड़ा बात यह है कि जो अमाउंट है, जो फाइन का अमाउंट है, वो अभी क्लियर नहीं है। वो 29 को ही पता चल पाएगा कि कितना अमाउंट उसे फाइन के रूप में देना है। और सेकंड पॉइंट ये है कि हो सकता है कई लोग अफ्रेड होकर के graphite india के शेयर से बाहर निकल जाएं और HEG जैसे कंपनियों में अपना पैसा लगाएं, क्योंकि HEG भी नीडल पिक को के इम्पोर्ट करती है, लेकिन उसके साथ कुछ पॉल्यूशन का कुछ इशूज नहीं है। तो हो सकता है लोग graphite india से निकल करके HEG में अपना पैसे इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दें। तो इससे क्या होगा कि graphite india के ऊपर एक सेलिंग प्रेशर बनेगा, तो इससे भी इसका प्राइस नीचे जा सकता है। अब थर्ड है कि अभी जो फाइन होगा या अभी जो 2 महीने के लिए प्लांट, बेंगलोर का प्लांट क्लोज होगा, इसका जो इम्पैक्ट आएगा, इसका जो इफेक्ट आएगा इसके अर्निंग पे, वो आपको दिखेगा थर्ड क्वार्टर में। तो अभी इस पर उतना पता नहीं चलेगा, वो थर्ड क्वार्टर में ही आपको पता चलेगा कि क्या इसका इम्पैक्ट आ रहा है। लेकिन एक चीज़ तो क्लियर हो चुका है कि जो Supreme court है वो पॉल्यूशन मैटर पे बहुत ही हार्ड है, अभी बहुत बड़ा मेजर्स ले रही है। अब इसको ध्यान में रखते हुए कंपनी को आगे ऐसा इशूस ना आए, इसलिए इसे कंपनी को अभी से और इसके लिए तैयारी करना होगा, प्रिपेयर होना पड़ेगा कि आगे से ऐसा फ्यूचर में ऐसा केसेस ना आए। तो ये अभी के लिए तो निगेटिव है, लेकिन फ्यूचर्स के लिए अच्छा है। अब पॉजिटिव क्या है आज के जजमेंट में?
तो आज के जजमेंट से ऐसा लगा कि Supreme court needle coke import पे बैन करना नहीं चाहती है। वो ये चाहती है कि वो फाइन पे करे, कंपनसेशन पे करे, लेकिन वो बैन नहीं करना चाहती। तो ये एक मुझे बहुत ही अच्छा बिग पॉजिटिव आउटकम लगा आज का डिसीजन में। और सेकंड चीज़ है कि अगर कंपनी को क्लोज भी करना पड़ता है या वहाँ से वो बोलती है कंपनी को बाहर कहीं शिफ्ट करने के लिए, तो इसे कुछ इसके प्रोडक्शन पे इम्पेक्ट नहीं आएगा। ये इसका कंपनी पहले ही क्लैरिफाई कर चुकी है कि इसकी जो अदर प्लांट है जो दूसरे सिटी में, वो वहाँ अपना प्रोडक्शन शिफ्ट कर देगी और उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब थर्ड ऑप्शन ये है कि अगर वो कंपनी क्लोज करती है तो कई लोग ऐसे हैं, जानकार लोग मानते हैं जो शेयर होल्डर में कहते हैं, ये सोचते हैं कि कंपनी क्लोज होगी तो निगेटिव होगा, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा अलग देख रहा हूँ। मैं ये देख रहा हूँ क्योंकि मैं खुद बेंगलोर का रहने वाला हूँ और मैंने इसके फैक्ट्री देखा, एक काफ़ी बड़े एरिया में है, 22 एकर्स का लैंड है और भी बहुत ही प्राइम लोकेशन पे है। वो वाइट फील्ड जो लोकेशन जहाँ पे बनाया गया है ये बहुत ही प्राइम लोकेशन पे है और उसके बाजू से अभी मेट्रो लाइन भी बन रही है। तो अगर उस एरिया का, उस जो 22 एकड़ का जो लैंड है, अगर इसे क्लोज करके इसे सेल करती है तो इससे बहुत बड़ा इनकम आने वाला है graphite india को। तो मैं समझता हूँ कि एक पॉजिटिव ही होगा। अगर आपको याद होगा तो आपको पता होगा कि graphite india ने पहले भी 2006 में भी उन्होंने बहुत बड़ा लैंड वो 111 करोड़ में बेचा था प्रेस्टीज ग्रुप को, और अभी 22 एकड़ है, वो भी बहुत बड़ा एरिया है, बहुत ही प्राइम लोकेशन पे है। तो अगर उसे क्लोज करती है, कहीं और शिफ्ट करती है, नेचुरली अगर शिफ्ट करेगी कहीं और तो अपने एग्जिस्टिंग प्लांट में करेगी तो ये जो लैंड है उसे सेल करके बहुत अच्छे पैसे मिल सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि अगर फाइन का जो अमाउंट है अगर बहुत बड़ा नहीं हुआ तो उससे ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसका जो प्रॉफिट है, अगर आपने इसका देखा होगा प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट जो है 858 करोड़ का था जून क्वार्टर्स में। एक इतना बड़ा प्रॉफिट कंपनी है तो इससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आएगा इसे। अगर इसे कुछ फाइन भी देना पड़ता है तो उससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होगा, अनलेस कि वो फाइन बहुत बड़ा ना हो। तो ये डिपेंड करता है कि मंडे का हियरिंग होगा उसमें क्या होता है। इसमें मेरा कॉल क्या होगा, तो ऐसा है कि जो कंपनी का जो आज न्यूज आया, जो जजमेंट हुआ कि फ़ाइन हो सकता है, तो एक नेगेटिव इम्पैक्ट इस पर पड़ा है। आज इसका जो शेयर प्राइस है लोअर सर्किट को हिट किया है, लोअर सर्किट पे क्लोज भी हुआ है। लेकिन अगर इसका प्राइस अगर 900 के बिलो आता है, सपोज कल भी अगर ये लोअर सर्किट पे जाता है या 900 से बिलो आता है, तो मैं समझता हूँ कि एक लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा, क्योंकि Supreme court का जो आज जजमेंट हुआ, डिस्कशन हुआ, उससे एक बात मुझे क्लियर लग रहा है कि वो नहीं चाहती है कि नीडल कोक के इंपोर्ट पे बैन लगाया जाए, वो उससे कंपनसेशन फ़ाइन कलेक्ट करना चाहती है। तो अगर नीडल कोक बैन का जो थ्रेट है वो नहीं है, अगर वो थ्रेट नहीं है तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म में इस पर कोई इम्पैक्ट नहीं आने वाला है। ये जो मेरा पर्सनल व्यू है, इसे आप मेरा रिकमेंडेशन मत समझिएगा, और इसमें इन्वेस्ट करने से पहले या जो भी आपको डिसीजन लेना है इससे पहले प्लीज़ अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट जरूर लीजिएगा।
तो मंडे को देखते हैं कि मंडे को 29 अक्टूबर को graphite india क्या रिप्लाई करती है और उसके बाद Supreme court का डिसीजन क्या होता है, उनका जजमेंट क्या होता है। तो जैसे ही अगर Supreme court का जजमेंट आता है तो मैं आपको जल्द से जल्द आपको अपडेट करूंगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका अपडेट जल्द से जल्द मिले ताकि आप अपने शेयर होल्डिंग है इस पर आप जल्द से जल्द फैसला ले सकें, तो आप हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे कि आपको मेरा नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे जल्दी मिलेगा। और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद, जय हिंद।
दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा सपोर्ट है। नोटिफिकेशन पाने के लिए इस बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए।